प्यारे बच्चों, जय यीशु। क्लास चालू करने के पहले हम एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। हे प्रभु, आज के शुभ दिन के लिए मैं धन्यवाद देती हूँ कि तूने ये दिन हमें एक दान के रूप में दिया, एक सुंदर सा दिन हमें दिया, कुछ सीखने के लिए हमें दिया। हे प्रभु, हमसे जुड़े सभी लोगों के लिए हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु, हमें मदद करने वाले हमारे माता-पिता, पुरोहित और अन्य लोगों के लिए प्रार्थना करते हैं। प्रभु, हमारे लिए जो सब कुछ करने के लिए तैयार होते हैं हमारे माता-पिता, उनके लिए, कलीसिया के लिए, कलीसिया में मदद करने वाले हर एक फादर सिस्टर के लिए प्रार्थना करते हैं। हे प्रभु, ने ऐसी शक्ति दी कि जो हमारे लिए दिन रात मेहनत करते हैं उन्हें शक्ति दे कि वो और अच्छा कार्य करे हमारे लिए और हमें अच्छी शिक्षा देने के लिए उन्हें भी शक्ति और कृपा प्राप्त कीजिए। ये छोटी सी विनती तेरे दिव्य चरणों में रखते हैं, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। <clears throat> बच्चों, आज के पाठ में हम सीखेंगे कि मेल मिलाप, मेल मिलाप। हम पाप करके ईश्वर से दूर चले जाते हैं, लेकिन मेल मिलाप करके, पश्चाताप करके हम प्रभु के पास आ जाते हैं। हमने एक बहुत अच्छा उदाहरण प्रभु से सुना है। हम बाइबल में पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, हर किसी के मुंह से हम यही सुनते हैं कि एक उड़ाऊ पुत्र के बारे में हमने सुना है और हम सुनते आ रहे हैं उसको। प्रभु ने एक दृष्टांत हमें सुनाया है कि उड़ाऊ पुत्र के बारे में। ये उड़ाऊ पुत्र अपने माता-पिता से अलग हो जाता है। उन्हें ऐसा लगता है कि मैं माता-पिता से अलग होके बहुत खुश रहूं, आनंदित रहूंगा, मैं बाहर की दुनिया में जाऊंगा और बहुत खुश रहूंगा। लेकिन वो भूल जाता है कि माता-पिता से अलग होके हम कुछ भी नहीं हैं। हम अपने पिता से दूर होके, अपने पिता से पिता के प्यार से अलग होकर अग-, अलग दुनिया में जाके रहेंगे तो हम खुश नहीं हैं। तो प्र-, तो प्यारे बच्चों, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि उड़ाऊ पुत्र के बारे में। वो उड़ाऊ पुत्र वो अपने बेट पप्पा से कहता है कि मेरी जो संपत्ति है उसका मुझे आधा हिस्सा मुझे दीजिए, मैं वो हा-, वो लेकर परदेश चला जाऊंगा। तो पिता ने उसको उसका आधा हिस्सा दिया, वो परदेश गया, वो पूरा पैसा खर्च किया उसने, हर एक प्रकार की बुराई में फंस गया और बुराई में फंसते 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 उसने अपनी सारी संपत्ति उड़ा दी। आखिरी वो कहाँ पहुंच गया? सुअर की जगह पहुंच गया। उसको खाने को पैसा नहीं मिला तो वो सुअर जो खाते थे वो खाने लगा। फिर उसको याद आया, मेरे पप्पा के यहाँ कितने सारे नौकर हैं, खाते हैं पीते हैं और यहाँ मैं भूखे मर रहा हूँ। तब उसके मन में आया कि मैं मेरे पप्पा के यहाँ जाऊंगा, उसे माफ़ी मांगूंगा और लौट आऊंगा। प्यारे बच्चों, उसके पापा ने उसको मना नहीं किया, उसको अपनाया, उसको गले लगाया, उसको नए कपड़े पहनाए, खाना खिलाया और वे दोनों एक साथ प्यार से रहने लगे। पप्पा ने उसे प्यार से गले लगाया, वैसे प्रभु, हम भी प्रभु पाप करके अलग हो गए, प्रभु हमारा इंतजार कर रहे हैं कि मेरी बेटी, मेरा बेटा मेरे पास आएगा, मुझे पापों की क्षमा मिल, मैं उसको पापों की क्षमा दूंगा, इंतजार कर रहे हैं। तो हम भी हमारे पापों को भूलकर प्रभु हमें माफ़ करने वाले हैं, मेल मिलाप करने वाले हैं हमसे, ये सोचकर हम प्रभु के पास जाएंगे और हम अपने पापों को कबूल करेंगे। प्रभु हमें जरूर माफ़ करेंगे। जैसे उड़ाऊ पुत्र को उन्होंने माफ़ किया, वैसे प्रभु भी हमें माफ़ करने वाले। एक बार प्रभु कफरनहूम जा रहे थे, लौट रहे थे, तो अर्धांग रोगी को देखा। वो अर्धांग रोगी को प्रभु ने देखा और उसे प्रभु ने कहा कि उठो और अपनी चारपाई लेके अपने घर चले जाओ, तुम्हें चंगा, तुम चंगे हो गए हो, उठो और चले हो। तो शिष्यों ने फरीसी और वहाँ खड़े फरीसी और शास्त्रियों ने ऐसे कहा कि ये पाप क्षमा का अधिकार इसे किसने दिया? तो प्रभु ने ये बात सुनी और कहा कि तुम अपने खाट उठाओ, अपने घर चले जाओ। तब प्रभु प्रभु को पाप क्षमा करने का अधिकार है, ये उनको पता चला। प्रभु ही है हमारे पापों को क्षमा करने वाले। प्रभु के पास ही हमारे पापों की क्षमा है। भले ही हम पाप करके प्रभु से दूर क्यों न हो गए हो, लेकिन प्रभु हमें माफ करने वाले हैं। ये सोचकर हम प्रभु के पास लौट जाना है। प्रभु ने शिष्यों को पाप क्षमा करने का अधिकार दिया। उन्होंने कहा, जिसके पाप तुम क्षमा करोगे उसके पाप क्षमा हो जाएंगे, और जिसके तुम नहीं करोगे उसके पाप क्षमा नहीं होंगे। तो आज हम देखते हैं कि हमारे पापों को क्षमा करने का अधिकार हम पाप स्वीकार के द्वारा हमें मिलता है। हमारे पापों को, हमारे पापों की क्षमा हमें किससे मिलती है? पाप स्वीकार के द्वारा हमें मिलती है। तो ये पाप स्वीकार जो हम करते हैं, तो पाप स्वीकार हम किसके पास जाते हैं? पुरोहित के पास जाते हैं। और पुरोहित हमें हमारे पापों पर हमें पश्चाताप करने के लिए द-, मौका देते हैं और हमें दंड देते हैं और हम उन पापों से शुद्ध हो जाते हैं। तो हमें अपने कुछ भी पाप छुपाना नहीं है और उसमें लज्जा महसूस करना नहीं है। बेझिझक हम अपने पापों को कबूल करना है। ये सोचना है कि पुरोहित की जगह प्रभु यीशु हमारे पाप सुनते हैं, तो प्रभु हमारे इन सारे पापों को क्षमा करने वाले हैं। प्रभु ने कहा है कि मैं तुम्हारे छोटे से छोटे पाप क्षमा कर दूंगा, तुम्हारे पाप सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो। प्रभु ने कहा तुम्हारे पाप सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो, मैं उसे शुद्ध कर दूंगा और तुम्हारे सारे पापों को मैं भुला दूंगा। और तुम्हारे पाप किरमिच की तरह मटमैले क्यों ना हो, मैं उसको श्वेत बना दूंगा। यह है प्रभु की प्रतिज्ञा। हमारे पाप सिंदूर की तरह लाल है, उन्हें मालूम है। हमारे पाप सिंदूर की तरह, सिंदूर कितना लाल होता है वैसे हमारे पाप है। लेकिन प्रभु ये प्रतिज्ञा करते हैं कि तुम्हारे पाप सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो, मैं उसे एकदम स्वच्छ कर दूंगा।
यही हमें याद रखना है। इसका मतलब ये नहीं कि हम सिंदूर की तरह पाप करते जाए, करते जाए, करते जाए। प्रभु का यह मतलब नहीं है कि हम पाप पर पाप, पाप पर पाप करते रहे। प्रभु का ये मतलब नहीं कि हम अनजाने हो सकते हैं हमसे पाप। प्रभु ये कहते कि लेकिन तुम्हें पश्चाताप करो, पाप स्वीकार करो, पाप स्वीकार के द्वारा शुद्ध हो जाओ, तब मैं तुम्हारे सारे पाप को भुला दूंगा। तो प्यारे बच्चों, हमें ये याद रखना है कि हम पाप स्वीकार में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। पाप स्वीकार अच्छी तरह से हमें करना है, तभी हमारे पाप क्षमा हो सकते हैं। प्यारे बच्चों, पाप स्वीकार एक ऐसा संस्कार है कि उसके द्वारा हम पाप से दूर रहते हैं और पाप मोचक जीवन से हम अलग हो सकते हैं। तो प्रभु से दूर हो गए पलों को हम याद करें और उसे जुड़े रहे और प्रभु में विश्वास करते हुए हम अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। इतना याद रखना है कि हमें सारे पापों को कबूल करना है। रहता है वैसे हमारे साथ सरकार हमारे जीवन में प्रभु की कृपा प्राप्त होती है और हम आगे बढ़ते हैं। जैसे प्रभु ने कहा, मैं संजीवन जल प्रदान करता हूँ। प्रभु यीशु हमें संजीवन जल प्रदान करता है। वैसे ये सात संस्कार हमें कलीसिया में आगे बढ़ने के लिए हमें मदद करते हैं और ये सात संस्कार द्वारा हम प्रभु के स्वर्ग के वारिस बन जाते हैं। ये संस्कारों द्वारा प्रभु की कृपाएं हमारी ओर बहना है तो हमें एक ही काम करना है, प्रभु में विश्वास करना है और प्रभु के प्रभु के जीवन के अनुसार हमें चलना है। तब हम ये संस्कार का हमें मूल्य समझ में आता है और हम इस संस्कार के द्वारा हम अपना जीवन बिता सकते हैं। तो हमें एक याद रखना है, जैसे झरने बहते हैं वैसे संस्कार हमारे जीवन में झरनों के जैसे बहते हैं। तो ये संस्कार संस्कार जो है बच्चों याद रखना और उसे आत्मसात करना है। ये सात संस्कार आपके जीवन में बहुत फल उत्पन्न करेगा। जैसे नहरों द्वारा जल सिंचन होके खेत बगीचे पेड़ पौधे खिलखिला उठते हैं और फल उत्पन्न करते हैं, वैसे ये संस्कार हमारे जीवन में भी फल उत्पन्न कर सकते हैं, ये याद रखना।